अमीर बहन की गरीब बहन बनी पड़ोसन। आह माँ,
जानकी का शरीर पीला पड़ चुका था। वो पीड़ा में तड़पे जा रही थी। वो बेटी को जन्म देती है।
मेरी बच्ची, मुझे माफ कर दे, मैं तुझे अपने सीने से सटाकर दूध भी नहीं पिला सकती। सुधा, मेरे जाने के बाद अब तू ही इसकी बहन है और माँ भी, इसे नाम भी तू ही दे देना। हो सके तो अपनी माँ को माफ कर देना। गुड़िया, तेरे छोटे से कंधे पर इतनी बड़ी जिम्मेदारी देकर जा रही हूँ। मत जाओ ना माँ, बाबा तो पहले ही हमें छोड़कर चले गए। <laughs> ओह, रो मत सुधा, अभी तो तुझे बड़ी बहन का फर्ज भी निभाना है।
बोलते बोलते जानकी हमेशा के लिए खामोश हो जाती है। सुधा के साथ आस पड़ोस के लोग उसका अंतिम संस्कार करते हैं। तभी सुधा नन्ही सी बहन को निहारते हुए कहती है,
मैं तुझे क्या नाम दूं? तेरा गोरा चेहरा एकदम आसमान के तारों की जैसी टिमटिम करता है, इसलिए आज से तेरा नाम तारा, मेरी बहन तारा।
तभी भूख से बच्ची बिलख बिलख कर रोने लगती है।
अले ले ले, रोते नहीं, रोते नहीं, घर में भी पी नहीं है और ना ही मेरे पास पैसे। तारा, तो आज के लिए पानी पी ले, कल तेरी दीदी तेरे लिए दूध ले आएगी।
सुधा उसे पानी की बूंद चटाती है और अपनी नन्ही सी बहन को सीने से सटाकर लोरी गाने लगती है।
गुड़िया रानी, बिटिया रानी, परियों की निंदिया में खो जा, राजकुंवर जी आएंगे, राजकुंवर जी आएंगे।
अगले दिन सुधा उसे गोद में लेके काम मांगने जाती है और एक ढाबे पर आती है।
काका, कोई काम दे दो, मेरी छोटी बहन बहुत भूखी है, उसके लिए दूध खरीदना है।
ढाबे वाला उसे झाड़ कर भगा देता है।
हाँ, कोई काम नहीं, चल भाग यहाँ से।
चुप हो जा तारा, इतना मत रो।
तपती धूप में खड़े सुधा को देख दूर एक चाय की टपरी चलाते रहीम नाम का एक युवक उसे मिलता है। बेटी यहां आ, ये ले दूध ले, बच्चे को पिला दे।
शुक्रिया काका। काका, मुझे काम की जरूरत है, मुझे काम दिला दीजिए।
तू इतनी छोटी है, तू क्या काम करेगी बेटा?
कुछ भी करूंगी चाचा, क्योंकि मुझे अपनी बहन को पढ़ाना लिखाना और काबिल बनाना है।
ठीक है, तो तू मेरे यहां यहीं पे काम कर ले। सुधा रहीम के पास ही चाय पिलाने और कप धोने का काम कर लेती है। देखते देखते तारा पांच साल की होकर स्कूल जाने लगती है। गुजरते सालों के साथ उसका स्कूल भी पूरा हो जाता है।
सुधा, ये ले बिटिया, तेरी इस महीने की तनख्वाह।
शुक्रिया रहीम चाचा, तारा के लिए कोई सूट खरीद लूंगी।
सुधा अपने हर महीने की तनख्वाह से अपने लिए कुछ भी न लेकर तारा के लिए कभी कपड़े तो कभी झुमके लेती है।
तारा, तारा ये देखो, मैं तुम्हारे लिए सूट लाई हूँ।
सूट देखकर घमंडी तारा बुरा सा मुंह बनाकर बेइज्जती करती है।
ओफो सुधा दीदी, ये कैसा गरीबों वाला बहन जी टाइप सूट उठा लाई हो। पता है मेरी सारी सहेलियां महंगे मॉल से शॉपिंग करती हैं, एक मेरी ही जिंदगी झंड है, रहने को है गरीबों वाली झोपड़पट्टी। अब बताओ मेरे कॉलेज की फीस कब भरोगे?
तारा के मुंह से इतनी कड़वी बातें सुनकर भी सुधा ने हंसकर अपना दुख छिपा लिया।
बस अपनी दीदी को एक दो दिन दे दो तारा, मैं फीस भर दूंगी।
बहन की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए सुधा अब चाय की दुकान के अलावा कोठी में रोटी बनाने से लेके लाचार होकर झाड़ू पोछा भी करने लगती है। वहीं तारा सुधा की मेहनत देखकर भी अपनी ऐश भरी जिंदगी जीती है और खूब पैसे उड़ाती है। वक्त बीतता है और सुधा को तारा की शादी की चिंता सताने लगती है। तभी एक दिन,
तारा, ये कुछ तस्वीरें हैं, इन्हें देख लो, मैंने तुम्हारे लिए लड़के देखे हैं।
ये सुनकर तारा चिढ़कर घमंड दिखाकर बोली,
हाउ डेयर यू सुधा दीदी, तुमने क्या मुझको अपनी जैसी बहन जी टाइप समझा है जो मैं किसी भी रमेश टाइप से शादी कर लूं? तुम्हारे चेहरे पर झुर्रियां आ गई, देखो कैसी बुढ़िया जैसी दिखती हो, मगर मैं तो अच्छी खासी दिखती हूँ, गोरी हूँ, सुंदर हूँ, मैं किसी अमीर ज़ादे से शादी करूंगी।
तारा का जवाब सुनकर सुधा कुछ नहीं बोलती है। कुछ दिन बाद तारा एक बड़ी सी गाड़ी में बैठकर गले में बरमाला डाले नितिन नाम के लड़के के साथ आती है।
तारा, ये कौन है?
यही बताने आई हूँ, मैंने शादी कर ली है, ये नितिन है मेरा पति।
नमस्ते साली साहिबा। नितिन के स्वभाव में झलकते अय्याशीपन को भांपते हुए सुधा को देर नहीं लगती है।
तारा मेरी बहन, यह आदमी तेरे लिए ठीक नहीं है।
बंद करो अपनी बकवास। सच तो ये है कि अब मैं अमीर हो गई हूँ, इसीलिए तुम्हें मुझसे जलन हो रही है, मगर अब मैं तुम्हारी बहन नहीं बल्कि एक बड़े अमीर खानदान की बहू हूँ, इसीलिए मेरे पति के लिए एक शब्द मत कहना। चलो नितिन।
तारा अपने अमीर ससुराल चली जाती है। वहीं कुछ दिन बाद सुधा गरीब नरेश के साथ शादी करके आ जाती है, जहां सुलोचना उसका स्वागत करती है।
आओ दुल्हन, मेरे छोटे से घर द्वार में तुम्हारा स्वागत है।
सुधा, अब तक मैं और मेरी मां एक दूसरे का परिवार थे, अब तुम भी हमारे परिवार में हो। मैं तुम्हें महल देने का वादा तो नहीं कर सकता, मगर इतनी मेहनत करूंगा कि बहुत जल्द इस झोपड़ी को तोड़कर एक छोटा सा घर बनवा दूंगा। अगले दिन सुधा अपनी झोपड़ी के बाहर झाड़ू लगा रही होती है। तभी वह पड़ोस में अपनी अमीर बहन को देखकर चौंक जाती है।
ये बड़ा सा बंगला मेरी बहन तारा का है, मतलब कि मैं अपनी ही बहन की पड़ोसन बन गई हूँ।
पर तारा को यह पहले से ही पता होता है, इसलिए वो जानबूझकर अपनी अमीरी का झूठा दिखावा करते हुए बंगले के गार्डन में राजाओं महाराजाओं की तरह कुर्सी टेबल लगाए बैठी खाती पीती है।
अरे वाह, क्या मीठे अंगूर हैं।
अरे ओ लल्लू के बच्चे, अच्छे से पकड़ छाता, अगर मुझे जरा भी धूप लगी तो तेरी नौकरी खा जाऊंगी। दो कौड़ी के नौकर चाकर एक काम ढंग से नहीं करते, छाता हिलना नहीं चाहिए।
जी जी, जी बीबी जी।
अरे ओ रामू, आज मैं यही नाश्ता करूंगी, जल्दी से नाश्ता लगाओ। अब तक तो मेरी गरीब पड़ोसन बहन ने मुझे देख लिया होगा।
ये कहकर तारा गरीब सुधा को देखने का नाटक करते तफरीबाजी करती है।
अच्छा तो मेरी अपनी गरीब बहन इस झोपड़पट्टी की बहू बनी है। <laughs> तुम क्यों मुझे जलील करना चाहती हो दीदी? यही गरीब मिला था तुम्हें शादी करने को।
तभी सुधा रोते हुए बोली,
तारा, यकीन मान बहन, अगर पता होता कि तू इस बंगले की बहू है तो मैं तेरी पड़ोसन कभी बहू बनती ही नहीं। <laughs>
अमीरी के नशे में चूर तारा अपनी गरीब पड़ोसन बहन का दिल दुखाकर चली जाती है, मगर वक्त किसी एक का होकर कहां रहता है। एक दिन सुधा गरीबी में उपले पाथ रही होती है, तभी तारा उसे नीचा दिखाती है।
हाय रे मेरी गरीब बहन की फूटी किस्मत, शादी से पहले भी गरीब थी और बाद में भी, इसीलिए मैंने गरीब से शादी नहीं की।
इसमें तारा की सास भड़कते हुए उस पर चिल्लाती है,
तारा, ओ तारा, कहाँ मर गई?
जी जी, जी, जी आई आई सासू माँ।
तारा डरी सहमी सास के पास आकर खड़ी हो जाती है। तभी नंद पावनी कहती है,
लो आ गई मैडम। माँ मुझे पता चला है वो हमारे पड़ोसियों के गरीब झोंपड़ी में जो बहू बनकर आई है वो तारा भाभी की बहन है।
फिर तो हमको भी अपनी बहू रानी से काम लेना चाहिए। चल बहू रानी, पैर दबा।
ज, जी सासू माँ।
तारा रमोला के पैर दबाने लगती है, तभी रमोला उसे लात मारती है।
चल हट, हाथ में जान नहीं, अच्छे से दबा।
उस दिन से तारा के अमीर ससुराल वाले उसकी बहुत दुर्गति करते हैं। रमोला सारे नौकर चाकर को भी काम से निकाल देती है और दोनों सास नंद मिलकर तारा को अपने इशारे पर किसी नौकर की तरह नचाती है। तभी तारा एक दिन तंग आकर आपत्ति जताते हुए कहती है,
माँ जी, ननन जी, आप दोनों मेरे साथ इतना बुरा बर्ताव क्यों कर रही हैं? अपनी खैर मनाओ तारा भाभी, हम तो बस तुमसे बर्तन ही मंजवा रही हैं। अगर ये बुरी लग रही हो तो एक बार अपनी गरीब पड़ोसन बहन की जिंदगी देख लेना। ननन जी, भले ही मैं इस घर की बहू हूँ, मगर मेरी जिंदगी से कहीं ज्यादा अच्छी मेरी बहन की जिंदगी है।
हाँ तो चली क्यों नहीं जाती अपनी उसी गरीब पड़ोसन बहन के घर में? मैं भी देखूं वो तुझे कितने दिन रोटी खिलाती है।
ऐसा कहते हुए सास रमोला धक्के मारकर तारा को घर से निकाल देती है। तारा रोते हुए अपनी गरीब बहन के घर आ जाती है।
दीदी।
तारा, मेरी बहन, क्या हुआ तुझे?
दीदी, मेरी सास ने मुझे घर से निकाल दिया। तुमने ठीक कहा था दीदी, मैंने बहुत बड़ी गलती की। मुझे लगा था कि दौलत हर खुशी देती है, मगर मैंने खुद अपने हाथों से अपनी जिंदगी नरक बना ली।
बेटी, अब रो के भी क्या हासिल होगा?
तुम यहीं रहो, ये भी तुम्हारा घर है।
अपनी गरीब बहन के झोपड़ी ससुराल में रहकर तारा जब उसे एक बहू से बढ़कर मान सम्मान मिलता देखती है तो उसे सुधा के लिए खुशी होती है, मगर दूसरी तरफ वो अपना घर टूटने की वजह से दुखी रहती है, जिससे सुधा उसके ससुराल में आती है।
माँ जी, मैं आप लोगों के आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरी बहन को वापस ले आइए। आपका बेटा उसे अपनी दुल्हन बनाकर इस घर में लेकर आया था, वो आपकी अमानत है। अगर कल को पावनी के साथ ऐसा हो तो क्या बीतेगी आप पर?
सुधा की बातें रमोला को यह सोचने पर मजबूर कर देती है और वो तारा को लेने आते हैं।
बहू घर चल, मुझसे गलती हो गई जो मैंने अपने घर की लक्ष्मी को निकाल दिया।
दीदी मुझे माफ कर देना, जिस गोद में मैं पली बढ़ी मैंने उस बहन को गरीब कहकर उसे दुत्कारा, मगर आपने मेरे लिए कितना कुछ किया। Thank you दीदी।
आखिर में वो ससुराल लौट जाती है और दोनों बहनें खुशी से रहने लगती हैं।